So hey guys welcome back to the channel स्वागत है आपका एक नए व्लॉग में। और बाकी भाई कई लोग जो है मतलब अट्ठारह उन्नीस साल को हो जाते हैं तो उन्हें जॉब वगैरह ढूंढनी होती है। तो भाई आज मैं मतलब जॉब्स का बनाता हूँ वीडियो वगैरह दस बारह कि भाई किस प्रोफ़ाइल में आप जॉब कर सकते हो बी सी वगैरह जो रहता है। तो भाई कई लोग जो है थोड़ा मतलब सोचते हैं कि भाई मैं कॉल सेंटर में जॉब करूँ एक दो साल, उसके बाद मतलब पैसे वैसे जोड़ के या साइड टू साइड अपना ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, जो भी है डिग्री के लिए या फिर कुछ और करना चाह रहे हैं हाँ थोड़ा पैसा कमा के अपना बिज़नेस करना चाह रहे हैं। तो भाई अगर आप मतलब एक्सपीरियंस नहीं है और आपका मतलब फ्रेशर हो तो अभी हायरिंग चल रही है, क्योंकि अभी जो है दिस, ये नवम, नवंबर, दिसंबर और जैन का जो मंथ है, ये थोड़ा बिज़ी रहता है और मतलब कंपनी जो है वो मतलब हायर करती है लोगों को ताकि ज़्यादा लेबर हो और क्योंकि जैसे मैं बताता हूँ अभी दिवाली आ रही है तो सेल हो गया, ठीक है, सेल्स वगैरह हो गई तुम्हारी, सेल करेगी कंपनी कुछ भी प्रोडक्ट, तो बहुत सारे लोग आते हैं, जैसे ब्लैक फ्राइडे हो गया और दिवाली मेगा सेल हो गई, अमेजन पे हो गया, बिग बिलियन डेज़ हो गया, ये सब चीज़ें जो रहती है तो इसके लिए भाई कई लोग आते हैं, उन्हें चैट, उन्हें दिक्कत आ रही होती है कि हमारा ये मतलब आ नहीं रहा या जो भी नहीं आ रहा, कॉल पे हो गया, चैट पे हो गया। दो चीज़ें रहती है कस्टमर एग्जीक्यूटिव का, कस्टमर केयर का, ये बता देता हूँ, एक कॉल पे और एक चैट पे। तो कॉलिंग का ही रहता है, जब आप भाई ज्वाइन होते हो एज अ फ्रेशर, आपको एक स्क्रिप्ट बोलनी होती है, आपको एक स्क्रिप्ट दे देंगे, कई लोगों को याद हो जाती है, जैसे वही सेम स्क्रिप्ट बोलनी पड़ती है। और अगर आप डोमेस्टिक में हो तो आपको बारह तेरह हज़ार मिलेंगे, और बाकी फिर कई कंपनियों में मतलब डो, डोमेस्टिक में रहता है कि एक ही दिन छुट्टी मिलती है संडे को, और सुबह का काम रहता है। इंटरनेशनल में भाई तुम्हारा ये रहता है सीन कि शिफ्ट जो है शाम की रहेगी, इवनिंग की, और या फिर रात की भी हो सकती है, बट तुम्हारा दो दिन ऑफ रहेगा। कई कंपनियों में शायद सैटरडे संडे ऑफ रहता है, बट बहुत सी जो कंपनीज है वो क्या करती हैं, स्प्लिट ऑफ दे देती हैं या फिर वीकेंड्स पे ऑफ नहीं देती, कभी दे देती है सैटरडे या फिर मंडे या फिर ट्यूसडे को, या फिर कभी दे देती है थर्सडे फ्राइडे, ऐसे कुछ भी दे सकती है, और शिफ्ट चेंज होती रहती है टाइम टू टाइम। तो इसमें काम क्या होता है मैं बताता हूँ। आपका भाई काम ये होता है कि सबसे पहले आप ज्वाइन हो गए, उसके बाद एक दो दिन तो आपको, एक दो हफ्ते आपको ट्रेनिंग सिखाएंगे, ट्रेन करते हैं पहले, पहले प्रोडक्ट की नॉलेज लेंगे, देंगे आपको, फिर उसके बाद आपको बोलेंगे कि फिर आपका टेस्ट लेंगे, फिर टेस्ट वगैरह भी पास कर देते हैं, चेक करते हैं कि मतलब थोड़ा बहुत आता है नहीं आता, बीच बीच में पूछते रहेंगे सवाल वगैरह। जब आपकी फिर ट्रेनिंग वगैरह कंप्लीट हो जाती है तो किसी किसी की एक दो हफ्ते रहती है, किसी की भाई एक महीने रहती है। जैसे मेरी थी अभी जो मैं रिसेंट कर रहा था तो एक मैं पच्चीस पच्चीस दिन की थी ट्रेनिंग। और शुरू में आपको मज़े करेंगे, हनीमून पीरियड बोलते हैं, जब आप, जब भी आप ज्वाइन करोगे तो बोलेंगे आपका अभी हनीमून पीरियड चल रहा है, मतलब कि मज़े हों मज़े। अब हनीमून का मतलब वो मत समझ लेना कि भाई हनीमून मनाओगे तुम इसके बाद, मतलब ये जो टाइम पीरियड रहता है इसके बाद भाई तुम्हें फिर काम वाम पे कर लगा देते हैं, तो फिर भाई तुम्हें टाइम वाइम नहीं मिलता है। दोस्त वोस्त जो है स्प्लिट कर देते हैं, दूसरी टीम में डाल देते हैं, या कई लोग होते हैं कि सेम टीम में भी डाल देते हैं।
जैसे मैं भाई बकचोदी करता था तो मेरे को दूसरी टीम में डाल दिया, अलग कर दिया। हालाँकि मैंने जॉब छोड़ दी अभी, और फिर भाई उसके बाद आपको डालेंगे ऑन प्रोसेस मतलब कि ऊपर भेज देंगे फ्लोर पे, ऑन फ्लोर, दो तीन हफ़्ते के बाद ट्रेनिंग दे के। फिर अगर आप कॉल कर रहे हो तो आप पे कॉल बॉल आया करेगी, ठीक है। उसमें फिर आपको भाई कॉल पे बोलना पड़ेगा सबसे पहले, गुड मॉर्निंग सर, मैं आपका नाम बताना पड़ेगा, मैं जो भी आप जिस भी ब्रांड के लिए काम कर रहे हो उसको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, उसका नाम लेना पड़ेगा। फिर जैसे सबसे पहले रहता है आपको ग्रीटिंग दी हेलो करके, फिर रहता है आपका भाई अगर उसे कोई दिक्कत आ रही है तो आप भाई अपोलोजाइज़ करोगे, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिए भाई, आपको माफ़ी मांगनी पड़ेगी, गलती आपकी नहीं है, गलती कंपनी की है, but as on behalf of the company, company आपको पे कर रही है तो आपको भाई आ, मतलब सुनना पड़ेगा, मतलब अपोलोजाइज़ करना पड़ेगा। फिर उसके बाद कई लोग जो होते हैं वो चूतिए होते हैं, वो भाई गाली वाली भी दे देते हैं, तो गाली देते हैं तो दो तीन बार आप मतलब वार्निंग देते हो, अगर आप गाली दोगे तो मैं फ़ोन कट कर दूंगा, ये कट कर दूंगा, तो दो तीन बार अगर वो सेम गाली देता है या अलग गाली देता है तो फ़ोन जो कट हो जाता है। फिर भाई उसके बाद अगर कोई कस्टमर को दिक्कत आ रही है तो फिर क्या करते हैं, उसे देखते हैं, फिर उसे बताते हैं जो जो हमने ट्रेनिंग में सीख रखा होता है कि आप ये करिए वो करिए, ठीक है। फिर अगर वो भी नहीं होता तो उसे भाई दूसरी टीम के पास कनेक्ट कर देते हैं, जैसे टेक्निकल टीम हो गई तो टेक्निकल टीम देखती है कि हो क्यों नहीं रहा। कोई सिम का एग्जांपल ले लो या किसी चीज़ का ले लो, जैसे मैंने सिम का भी करा था, एक कंपनी है उसके लिए करा था, ठीक है। और बाकी अभी जो करा था वो था भाई ब्रांड के लिए, मतलब वो कपड़ों के प्रोडक्ट था, तो वो यूएस और कनाडा में है। तो उसमें ये सीन रहता है कि कई कस्टमर जो होते हैं, मतलब जैसे हमारे यहाँ ऑर्डर आ जाता है तो हम ले लेते हैं ओटीपी लेके, वहाँ पे उल्टा है, वहाँ पे ये सीन रहता है कि आ, उसके बाहर ये सीन रहता है कि कई लोग होते हैं थोड़े बहुत हरामी होते हैं, तो वो क्या करते हैं, आ, मतलब घर पे तो रहते नहीं, तो बोलते हैं डिलीवरी को जो भी है वो डिलीवरी वाले घर पे रख देते हैं, ठीक है। तो बाहर रख दिया तो क्या करेंगे, ले लेंगे खुद और बोलेंगे कि हमारा चोरी हो गया। तो इसमें क्या रहता है भाई, उन्हें सौ पाउंड्स या सौ डॉलर्स जो भी रहता है, यूएसडी डॉलर या कैनेडियन डॉलर, तो अगर सौ डॉलर तक का है और हम नहीं ट्रेस कर पाते, मतलब कि हम अगर नहीं ढूंढ पाते, अगर जब फिर वो कंप्लेन करने आता है कि मेरा चोरी हो गया, तो फिर हम बोलेंगे कि हम ढूंढ के देते हैं छः दिन में, अगर छः दिन में अगर हमने ढूंढ के दे दिया तो ठीक है, वरना फिर उसके बाद पैसे रिफ़ंड कर देते हैं। बट अगर अमाउंट ज़्यादा है, पाँच सौ छः सौ डॉलर, तो उसमें भाई फुल देखते हैं, पूरा जांच करते हैं कि कस्टमर ने कुछ करा तो नहीं, ये तो नहीं करा। और अगर कस्टमर मतलब फॉल्टी नज़र आता है, मतलब कि गलत, तो उसे भाई ना रिफंड देते, ना कुछ देते और उसे मतलब ऐसे लटका के रखते हैं। तो यही सीन है, बाकी आठ नौ घंटे की ड्यूटी होती है जिसमें भाई एक घंटा तुम्हें ब्रेक मिलता है आधे घंटे का ब्रेक रहता है, तीस मिनट मतलब एक घंटे का ब्रेक मिलता है और उसमें भी भाई हिसाब से लेना पड़ता है, तीस मिनट का एक साइड और एक पंद्रह मिनट का और एक पंद्रह मिनट का, जो कि नहीं हो पाता, इम्पॉसिबल है क्योंकि भाई खाने खाने ही जाते हो आप। तो मैं मैंने भाई ट्राई करा था ये वाला सीन, अभी वर्क फ्रॉम ऑफिस चल रहा है, वर्क फ्रॉम होम में तो कोई दिक्कत नहीं थी, तो वर्क फ्रॉम वो क्या कहते हैं ऑफिस में भाई गलत सीन है, जो फूकते हैं उनके लिए बहुत बड़ा सीन है भाई, क्योंकि आने जाने में पाँच मिनट लग जाते हैं, ठीक है, नीचे ऊपर। और फिर उसके बाद खाने का सीन आता है भाई, खाने के लिए ढूंढना पड़ता है। अगर रात की शिफ्ट है तो भाई रात में कई चीज़ें जो है बंद रहती हैं, तो या तो आप डिलीवरी करके रखो पहले, डिलीवर मतलब पैसे महंगे लगते हैं जो दूर रह रहे हैं घर से। और फिर उसके बाद चैट वगैरह लो, चैट वैट आती है, चैट में भी मतलब कई सीन है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो यही सीन है चैट और कॉलिंग का। मेरे हिसाब से चैट मतलब थोड़ा ईजी है, अगर आप कॉल करते हो तो आपका गला वाला सूख जाता है, चैट में है कि आपको टाइप करना पड़ता है, आप आपस में बात बात कर सकते हो एक दूसरे से। बट कॉलिंग जब रहती है भाई, अगर फ्लो ज़्यादा है, मतलब कि धड़ाधड़ कॉल आ रही है, कॉल कट करिए दूसरी कॉल आ गई, तो आप बोलते जा रहे हो बोलते जा रहे हो, तो आपको प्यास व्यास लगती है, गला सूख जाता है, बहुत दिक्कत होती है। बट इंटरनेशनल अगर आप कर रहे हो कॉलिंग प्रोसेस तो पच्चीस तीस आपको मिल जाता है एज अ स्टार्टिंग। और अगर आप चैट कर रहे हो स्टार्टिंग में इंटरनेशनल तो आपको मतलब पंद्रह सत्रह मान के चलो। बट एक और एक कई कंपनीज होती हैं वो बीस तक दे देती हैं, तो बीस हज़ार अट्ठारह उन्नीस इन हैंड आपके आ जाते हैं। तो भाई अगर आपको अप्लाई करना है जॉब वगैरह तो आप भाई पूछ सकते हो कमेंट करके, बाकी मैं आपको बता दूंगा। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो डालता हूँ इसी पे पूरा एक प्रोसेस समझाऊंगा आपको कैसे क्या काम चलता है। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब कर देना भाई। बाकी मैं डेली ब्लॉग डालता हूँ, ये मैं थोड़ा रीच के लिए डाल रहा हूँ।